नमस्कार प्राइम नाइन में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ महेंद्र विश्व कर्मा शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी ख़वर से जो भोपाल से आ रही है कोरोना को लेकर सक्त हुआ प्रसासन भोपाल मैं अब धर्णा प्रदर्शन पर रोक बड़े आयोजनों पर भी रोक लगाई मास्क नहीं पहनने पर लगेगा सो रोपे का जुर्माना जिला क्राइसिस मैनेजमेंट की बेठक में फैसला तो भोपाल से बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं जहां बड़े आयोजनों पर रोक हो गई कोरोना को देखते हुए प्रसासन स नजर आ रहा है तो करते हैं खबरों का मध्य प्रदेश बिधान सवा में दूसरे दिन दिबंगत नेताओं को स्रिधान जली दी गई तो कॉंग्रेस ने आंदोलन के दौरान मारे गए किसानों को स्रिधान जली नहीं देने का आरोप भी लगाया इधर कई बिधायक बिना म मास्क के सदन में पहुंचे देखिए ये खास रिपोर्ट प्रक्षा बंतरी विश्वा सारंग ने अधिकारियों से कहा कि दुकानदारों को मास्क की अनिवारिता और सोशल डिस्टेंसिंग का सक्ती से पालन कराये के निर्देश दिये जाए नगर निगम रोको ठोको अभ्यान शुरू करे और मास्क ना लगाने वालों से सौ रुपाय का जर्माना वसूला चाहे हट बाजारों में भी कोरोना गाइडलाइन का पालन कराने के निर्देश दिये गए हैं आज जिस तरीके से बिधायक रामभाई कह रही है कि मास्क लगाना कोई यरूनी नहीं है तो आप इसी कैसे देखते हैं नहीं ये तो मुझे लगता है कि ऐसा किसी भी जिम्मेधर वेक्ति को बोलना ही नहीं चाहिए जिस प्रकार से संक्रमन बढ़ रहा है तो एक तरफ फिर से जनता पर कोरोना की मार पढ़ने वाली है वहीं दूसरी तरफ विधान सभा जा रहे माननीयों में कोरोना का कोई खौफ नजर नहीं आ रहा सीम शिबरा सिंग के निर्देश के बावजूर कई विधायकों ने मास्क नहीं लगाया जब मीडिया ने ठोका तो आप भी सुनिये उनके जबाब क्यों पैनना है जिस मात्स से मुझे तकलीब हो फुटन होती हो उल्टी भर रही हो मैं कैसे पैन सकती है जनकृति नहीं तो जनकृति नहीं है तो इसका मतलब है कि मैं ऐसे काम करूँ पुदी ही मर जाओ किसलिये नहीं पैनती क्योंकि मैं वैदिक जीवन पद्धती का शत्रप्रतिशत पालन करती हूँ मैं सुर्योदे सुर्यास्त के वक्त अगरी होतर करती हूँ और उससे पूरा घर परिवार बातावन जहां आप रहते 12 गंटे सेनिटाइज रहता है यह विज्ञान की कसोटी पे कसी हुई बात है और सुर्यास्त के वक्त में पाठ करती हूँ जो प्राणायाम है एक पूरी साथ गहरी बरतेश लोग बोलते तब अगला श्लोग बोलते है काईसिस मेनेजमेंट नहीं है यही मेनेजमेंट है इनका पूर घटवा सारन्ग ने कहा कि आप लोक डाउन या बड़े शेहरों में नाइट कर्फियू नहीं लगाया जाएगा कहीं भी किसी भी तरह के लॉगडाउं या नाइट कर्फ्यू की विवस्था लगाने का ना कोई विचार है ना इस तरह का कोई निर्णय लिया गया है और मध्य पदेश में ऐसी इस्तिती भी नहीं है महीं मंगलवार को सदन में हंगामा शुरू होने से पहले ही सदन की कारवाही को बुधवार तक के लिए स्थगित कर दिया गया कॉंग्रेस ने किसान आंदुलन के दौरान मारे गए लोगों के लिए मौन रखने की मांग की कई अहम विधयक भी पेश होने थे लेकिन हंगामे के पहले ही कारवाही खत्म कर दी गई अब देखना है कि क्या बुधवार को माननी अपनी गलती सुधार कर मास्क लड़ाते नज़र आएंगे या फिर नियम कायदे के बल आम लोगों के लिए ही है साथ ही देखना है कि किन मुद्दों पर बुधवार को सदन में संग्राम शड़ता है और सबसे बड़ा सवाल कि वुधान सभा उपाध्यक्षे कौन बनता है ब्यूर रिपोर्ट डिनन न्यूज मुखमंत्री सिवराज सिंग चोहन ने कांग्रेस के पूरवध्यक्ष राहुल गांधी पर तन्य कसा है अपने ट्वीट में सिएम सिवराज ने लिखा कि चलो राहुल जी ने अब दच्छिन भारत को भी कांग्रेस मुक्त करने का बीड़ा उठा लिया है ये एक अलग ही तरह की उत्तर वर्सिस दच्छिन की राजनीती है जो हम और आप नहीं समझ सकते हमारे लिए तो पूरा भारत एक है स्रेश्ट है दरसर केरल में होने वाले बिधान सवाद चुनाओं के लिए राहुल गांधी परचार के लिए पहुँच रहे हैं और अपन पूचेरी में कॉंग्रेस सरकार गिरने के बाद मद्रदेश में बीजेपी कॉंग्रेस में ट्वीट वार सुरू हो गया है कॉंग्रेस ने बीजेपी पर सायराना अंदाज में निसाना साधा है कॉंग्रेस ने ट्वीट कर लिखा बिकने को बाजार में सब बिकता है गालि तु कचरा खरीद कर अपना हुनर ताक पर न रख जिसका ग्रह मंत्री नरुत्तम मिस्रा ने भी सायरा ने अंदाज में ही पलट बार किया उन्होंने लिखा कि अपने अहेंकार की आग से खुद का घर जलाते हैं वो इसी तरह हर बार हम पर इल्याम लगाते हैं ये सिलसला यह नहीं खत नहीं हुआ ग्रह मंत्री के ट्वीट पर कॉंग्रिस ने एक बार फिर जवाब देते हुए लिखा बिधायक खरीद कर सरकार गिराते हैं वो कुछ यूँ लोक तंत्र की हत्या कर जाते हैं इन दोर में नगरी निकाय चुनाओ को लेकर अपना दल पार्टी ने भी तैयारियां सुरू कर दी हैं अपना दल पार्टी नगरी निकाय चुनाओ में इन दोर के पचासी बार्डों में अपने पचासी मेदान में उतारेगी जिसकी तैयारी पार्टी के पदाधिकारियों कर ली है कि अभी सबसे पहले तो जो दो कब जो सबसे ज्यादा है एक बीजेपी और कॉंग्रेस इससे तो लोग कापी सारे त्रस्त हो चुके हैं और अभी आगामी टाइम पे नगर निकम के चुनाव भी जल्दी होने वाले हैं तो इसका मद्दे नदर रखते हुए कल हमारे जो प्रदेश की उपाधध्श है मानिय बगल साथ तो ओकल यहां पर लग्रण ईंदोर शहर में उपनका आगमान है और लग्रिख हमारा सारा डिस्कर्शन इसी विशह पर रहेगा कि हमें क्या करना है हमारे इंदूर के लिए क्या करना क्योंकि आपको तो पता है इंदोर में तो कापी सारी जो चीज़े आज भी पेंडिंग चली रही है पस उसका अपडेशन करना है और प्रदिश उपात देख्ष हमारे जैसे कल आएंगे तो लगबख हमारे इंदोर में कुछ 85 वार्ड हैं तो 85 वार्ड के जो प्रत्याशे भ देख्ष हमारे जाएंगे तो एक बड़ी ख़बर की बात करते हैं जहां बाला घाट में नाइट कर्फ्यू पर रोक लगा दी गई है कलेक्टर ने इस संसोदित आदेश को निकाला है पहले बाला घाट में नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया था कोरोना को देख्टे हु लेकिन कलेक्टर ने अब नाइट कर्फ्यू पर रोक लगा दी है हलांकि पांस से अधिक लोगों के एकत्रित होने पर अभी भी रोक है लेकिन नाइट कर्फ्यू पर रोक लगा दी है हलांकि दो बातें अभी महत्त्पूर्ण है कि पांस से जादा लोग एकत्रित ना हो इ के दुती अपर सत्र नियादीस ने सिटी एसपी पर गंभीरा रूप लगाए हैं। जिला सत्र नियादीस को लिखे पत्र में अपर सत्र नियादीस ने अपने साथ किसी अपरी घटना की आसंग का जताई है। सुप्रीम कोड ने दमों के देबिंदर 84 हत्याकांड की अपर सत्र नियादीस को सौपा है जिला सत्र नियादीस को लिखे अपने पत्र में अपर सत्र नियादीस आरपी सौनी ने लिखा कि दमोह पुलिस अधिक्षक हत्याकांड के अवियुकतों के साथ मिलकर अपने अधिनस्तों के जरिये भविस्ष में गंभीर और जूंटे आर ततिया जिले में ग्रामीन बिकास बिभाग की योजनाओं को ग्रामिस्तर के सरपंच और सचिब ही पलीत लगा रहे हैं छेतर में मुक्ति धाम नहीं होने की वज़े से लोगों को अपने खेतों में ही मिर्तक परजनों का दाह संसकार करना पड़ रहा है मामला दतिया जिले के ग्राम जखोरिया का है जहां अपने एक परजन की मौत के बाद व्यक्ति को अपनी फसल काट कर खेत में ही अंतिम संसकार करना पड़ा मुक्ति धाम नहीं होने की जानकारी मिलने के बाद जिला पंचाई सीयों ने जाच के बाद कारवाई करने की बाद मुक्ति धाम का कोई ब्रकास नहीं है फसल काट के जला रहा है अपने अपने खेतों पे जलाते हैं साब इसकी जल्द से जल्द कारवाई होना चाहिए बरसाद में सबसे ज्यादा परेशा नहीं होती है करें सरकारी जमीन भहत है आथी करमान करें हैं लोग तो उससे ठाया जाए हमारी मुक्तिधाम तयार कि fazer km at के हमारे बुए कि कुछ गरिब लोगों के पास जमीन खुद की जमीन नहीं है एक दूसरे के लिए कोई जखड़ता है कि कोई अपने खेत पर जलाने नहीं देता है कि परजी नक्सली बनकर बल्रामपुर की महला सरपंच से दस लाख फिरोती की मांग करने वाले चार आरोपियों को पुलिस ने गरिफतार कर लिया है जबकि गिरोह का एक आरोपी अभी फरार बताया जा रहा है आपको बता दें कि चांदो थाने में महला सरपंच ने फरोती मांगे जाने की सिकायत दर्ज कराई थी जिसकी परताल करते पुलिस ने रोजगार सहायक सहे चार आरोपियों को धर्दबोचा कर देने के बाद पुलिस ने इसके ततपरता के साथ गंबिरता के सेट्रकन को लेते हुए केस रेश्टिप किया इसके इंवेस्टिगेशन प्राण किया इंवेस्टिगेशन के दवरान जो है हमारे ठाना प्रोबारी और रंजन लकड़ा और उनकी टीम इसमें लगी हुई थी फिर काल आया पैसे की तिजाम हुआ कि ने इसके लेटर के पिलिस ने पिना अपना इंवेस्टिगेशन जो है और अगर रहा और उसमें आरुप्यों की गिर्प्तारी जो है इसमें गवालियर के बारा घाटा इंडस्टिल एरिया में अबेद रूप से आटा कार खाना चलाया जा रहा था छापे में ना तो यहां बैधानिक दास्तावेज मिले ना ही कोई रेजिस्टेशन फैक्टरी में मिले एक युबक से जब अधिकारियों ने पूछताच की तो वह उन्हें चक्मा देकर भाग निकला सक है कि इस फैक्टरी में सरकारी गेहूं को खपाया जा रहा था यहां दिल्ली उत्तर प्रदेश और मद्ध प्रदेश के सरकारी गेहूं के कट्टे मिले हैं अधिकारियों ने फिलाल फैक्टरी को सील कर दिया है और आटे का नमूना जाच के लिए भेज दिया है इंटी भूमाफिया एक्ट के तहत प्रसासन और नगर निगम ने बड़ी कारवाई करते हुए भूमाफिया घंस्याम सिंग राजपूत के रोहित नगर इस्तित अवेद निर्माण पर बुल्डोजा चला दिया जानकारी के अनुसार सरकारी जमीन पर अवेद कपजा कर यहा जाता है कि भूमाफिया ने मात्र 2400 स्कॉाइर फिट की पनमीशन ली थी लेकिन नप्ती में 5000 स्कॉाइर फिट से ज्यादा की जमीन पर निर्माण करते हुए पाया गया आरोपी घंस्याम सिंग राजपूत पर पहले से ही मामले दर्ज हैं पहले लंवे समय तक जेल की सजा भी काट चुका है ये पूरा मामला भोपाल के रोहित नगर का है इंदोर एस्टी अपने बड़ी कारवाई करते हुए यूरेनियम बेचने वाले चार आरोपियों को गरिपतार किया है चारों आरोपी उत्तर प्रदेश के रहने वाले बताये जा रहे हैं यूरेनियम के ना मुक्विर से मिली सूचना के आधार पर पुलिस ने जाल बिचा कर चारों आरोपियों को धर्द बोचा इसमें हमें हमारे विश्वस्त मुक्विर की द्वारा सूचना प्राथ हुई थी कि उत्तर प्रदेश से चार व्यक्ती यूरेनियम को विक्रा करने के लिए इंदोर आ रहे हैं तो मुक्विर की सूचना के आधार पर हमने अंपली टीम को लगाया था जिसमें केशरवाग इंदोर केशरवाग बिच्च के पास हमारी टीम ने चार व्यक्ती यूरेनियम पजार्द बताते हुँ जो बैंच रहे थे उनको पकड़ा प्लाल वक्ति छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद जल्द हाजर होते हैं ब्रेक के बाद स्वागा थे आपका रुक करते हैं गली खबर का रतलाम में आग का कहर देखने को मिला साला केड़ी गाओं में येक योबग घर में गैस चालू कर भूल गया जब वह बापस लोटा था उसने माचिस जला दी जिसके चलते पूरे घर में आग लग गई वहीं योबग भी गंभीर रूफ से जुलस गया जिसे उपचार के लिए अस्पताल में भरती कराए गया पर सुका सुसराल गया था और आज सुबह आया था वो में यसान उखान ने चली गी ति फिर नो बज़े मेर पास ठोना आया फिर में आया इत्रे अस्पताल लिया गया गय से जल गया क्या कारण पर सामना है गेस की तंखी चल्लू छोड़ी लेडिरींग करने गया आए वापस अ फिर आइन देख रहा हूँ पर आएन देखे अगय जाले होँ हम थियान दिदो ने ही तो और डबरा है रफतार का कहर देखने को मिला एक अनियंत्र टेक्टर ने बाईक सवारों को टक्कर मार दी जिस में बाइक सवार दो महलाओं की मौकिप पर ही मौत हो गई वहीं ये वगंभी रूप से घायल हो गया जिसे उपचार के लिए अस्पताल में भरती कराया गया बिन्ड में फायरिंग का एक मामला सामने आया है जहां गोपाल पुरा इस्टेट हाई वे पर टॉल प्लाजा पर फायरिंग होई वहीं घटना के बक्त कुछ गुंडों ने फायरिंग कर टॉल प्लाजा में तोड़फोड की पूरी घटना सीसी टीवी में कहद हो गई जिसके बाद पुलिस ने अग्यात आरोपियों के खिलाफ हत्या के प्रयास का मामला दर्ज किया है और आरोपियों की तलास सुरू कर दी है वहीं घटना के बाद टॉल कमपनी ने पुराने ठेकेदार को हटा कर नए ठेकेदार को टॉल की कमान भी सौब दी है खरगोन में किसान के साथ मार पीट कर हत्या का मामला सामने आया है जहां कुछ लोगों ने किसान को पीट पीट कर उसे मौत के घाट उतार दिया मामले में पुलिस ने आपसी रंजिस की आसंका जताई है पुलिस मामले की जांच में जुट गई है राइपुर से मारपीट की घटना सामने आई है जहां नसे की हालत में एक होटल में बैठे कोछ युवकों का बेवाद हो गया जिसके बाद युवकों ने हौकी डंडों से मारपीट और तोर फोर करना सुरू कर दिया वहीं होटल संचालक ने पुलिस को घटना की सूचना दी जिसके बाद पुलिस ने आरोपीओं को गरिफतार कर लिया है के पास पुलिस को लड़ाई जगड़ा की सूचना पर पुलिस गई थी जहां पर एक बावी जंगेल नाम का युवक सिधार सुगला के साथ एक डंडा उसको मार दिया था जिसके सिधार सुगला की परसोटा ग्राम नवासी एक सक्स ने अपनी दो बेटियों की साधी एक ही घर में की थी जिनने दहेच की मांग को लेकर पितारित किया जाता था ससुराल से भाग कर माय के पहुँची मितका की छोटी बहन भूरी ने ससुराल पक्च पर अपनी बड़ी बहन जूली को मार कर जलाने का आरोप लगाया है जिसके बाद थाने में पर जनों ने सकायद दर्च कराते हुए ससुरालियों पर लड़की की हत्या का आरोप लगा दिया गाओंबाले भी जूली को पिट्रॉल डाल कर जलाने की बात कह रहा है हालनकि पुलिस ने मामला दर्च कर थफ्ती रायपूर में राजिस्तरी उननीसवी निसानेवाजी प्रतियुक्ता का आयोजन किया गया है यह है आयोजन 26 फरवरी से 36 गर ससस्तर सुरक्षा बल चौथी बटालियन के माना इस्तिर सूटिंग रेंज में होगा जिसमें इस्ट जोन सूटिंग चैंपियंसिप के लिए न सिर्फ एक जुमाली नहीं था सन 2002 से हमारे राजिस्तर्तिरगड में राजिस्तरी निसानेवाजी प्रतियुक्ता का आरंब किया गया था तब से अब तक लगातार वर्ष में एक बार स्माल बोर पिस्टल राइफल और एयर वेपन्स में हम लोग माना इस्ते चतुर्त शत्तिसगरड शेसस्तर बटालियन में माना कैंप में इस प्रतियुक्ता का आयवन करते आते हैं इस बार हम उन्नीस्वा राजिस्तरी निशानेवाजी प्रतियुक्ता का आरंब 26 फरवरी से लेके 6 मार्ज तक करने जा रहे हैं इस प्रतियुक्ता में 50 मीटर पीप साइड ड्राइफल, 50 मीटर ओपन साइड ड्राइफल, प्रोन पोजिशन मैच, त्री पोजिशन मैच लिए लोट रहे थे, तभी रास्ते में छात्रा ने सड़क पर बैठ कर कलेक्टर का काफिला रुकवा दिया, और बताया कि उसकी बार्मी की मार्क सीट में प्राइवेट छात्रा डला हुए है, जबकि वह है रेगुलर रही है, इसकी सिखाय छात्रा ने सीम हेल्प लाइन पर भी की, लेकिन कोई कारवाई नहीं हुई, जिसके बाद कलेक्टर ने तुरंत मामले की जाँच के आदेश दिये, मामले की जाँच के बाद यह साफ हो जाएगा कि छात्रा रेगुलर थी या नहीं चात्रा है, उससे लगभग मेरी 10-15 मिनिट कमरे के अंदर अल्डेडी चर्चा हुई थी जनसुनवाई के दौरान, हम लोगों ने विशेश प्रयास करके उस स्कूल से डिरेक्ली अटेंडेंस रजिस्टर को भी बुलवाया था, चात्रा का मुख्य रूप से आरोप यह है जो बच्चे हैं उन लोगों की गलत अपसंट लगाई गई है, और जानबूज के इस प्रकार से गलत अपसंट लगाने के वज़ा से उनकी अटेंडेंस जो है वो 65% से कम हो गई, जिस वज़ा से उनको माकशीट की ओपर प्राइविट चात्र के रूप में दर्शाया गया उनकी मांग ये है कि उनको रेगूलर चात्र के रूप में दर्शाया जाए, जिसके लिए 65% से ज़़ादा अनिवार है, हालना कि ये मुद्धा क्योंकि दो बार मेरे सामने रेस किया गया है, ऐसा प्रतीत होता है कि इसके अंदर संभव है कि कुछ गरबर की गई हो, तो हम लोगों ने इंडर्देशित किया है कि कंसरांट प्लाचारे को और टीचर को एक नोटिस जारी करेंगे, उनसा स्पष्टी गरंड लेंगे, फिर इसके यतोचत मेंना करेंगे मुझे। मैं रेभूलर आई हूँ और मुझे प्राइवेट कर दियागे है, इसकूल के दोारा, प्रिंसिपल सर के दोारा, 12 में किस कारण से आपको प्राइवेट कर दिया गह थिद्ट हो अपनेस लटाई की कारण? अब तुमको 12 में देख लूँगी प्रतीबादेश मुपमेड नहीं आया था मैंने इसमें दो बार जाज भी तर आई है और हर बार यही मेरे पास रेपोर्ट आई है कि इनकी अटेंडेंडेंट शॉट है मैडम आपको बताना चाहूंगा कि जो रहिस्टर है आपने देखा ह है और राइटिंग है तो उसमें आपने क्या जाच की है नहीं उसमें जो बच्ची के जो है उसमें दो ही जगावर राइटिंग है उस पर्टिक्लर कल्स के कुजा के मैडर में बांकी जो आप जो तर्थ्वों नए-नए सामने रखी उसके संबंद के जाच होगी हम लगता ह के साथ से आठ गाओं के लोग है खास तोर पर युवा कारिकरम का हिस्सा बने कारिकरम में बी-एस-एफ के जवानों ने जरूरत मनों को दवाईयां और जरूरत का सामान बितरित किया इस तोरान लोगों में भी जवानों के पृति बिस्वास देखने को मिला जो सियोवी के एरिया में जो इतना फार फ्लंग गजची रोलीक दिस्टिक के साथ सता हुआ हमारा कांकेज दिस्टिक का इतना दूर इलाके में सिवी एक्षन करने का मक्सद गाओ गाओ में हमारा सेंट्रिल का एड पहुंचाना डेबलप्मेंट लाना जो जितना जो हमारा इरिया के इस शेतर में जरूरत वाला समान पहुंचाना ये हमारा सिवी एक्षन का उदेश है उसके साथ साथ हमने देखा है इस एरिया में काफी जो मेडिकल केर का जरूरत है तो इसलिए हमारा दोक्तर साथ बिजावर में चल रहे महा मंडल बिधान और विस्तो सान्ती महाय के काज अंतिम दिन रहा जहां जेन धर्मसाला में महायग का आयोजन किया गया यग के बाद नगर में बिसाल कलस सोभायात्रा निकाली गई जिसमें जेन समाज के सभी बर्क के लोग बड़ी संख्या में सामिल हुए बड़ोत में ग्राहक को लेकर दो चाट विक्रेताओं ने बाजार में एक दूसरे पर लाठी डंडों से हमला कर दिया मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों पक्षों के दस लोगों को हिरासत में लिया है खूनी संखर्स में आठ लोग गंभी रूप से गायल हो गए गायलों को C.S.C. पर भरती कराया है दरसल बड़ोत के आजात मार्केट में हरिंद और आसू की चाट की दुकान है एक ग्राहक को लेकर दोनों पक्षों में कहा सुनी हो गई और देखते ही देखते दोनों पक्षों में लाठी डंडे निकल आए अब इस वीडियो पर खूब फनी मीम्स वाइरल हो रहे हैं और तो प्राइम नाइन में फिलाल इतना ही मुझे दीजिए जाज़त आप बने देजिए डिनेन के साथ नमस्कार